अपने प्रक्रण पांच मां गया अंक मां पेट्रोलियम ना सुधी करणने अंते जे विवित प्रकार ना घटको मले छे एना विशे बात करी हती अने कुद्रती वायो विशे शिख्या हता तमने बदाने याद अशे तो मित्रो मने जणावो जोईए कि पेट्रोलियम ने कालू सोनू एटले के ब्लेक गोल्ड एउशामाटे कहवामा आवतु होशे विचेरो जोईए हाँ वेरी गुड पेट्रोलियमनू जारे रिफाइनरी मां शुधी करण करवामा आ माड़ी आवे छे वेरी गुड तमने नाम बद्धार याद छे जेमके LPG एटले के लिक्वीफाइड पेट्रोलियम गेस त्यार बाद पेट्रोल डीजल केरोसीन पेराफिन मीन बीटूमीन अने उन्जन तेल आवा घणा बदा उप्योगी उत्पादनों माड़ी आवे छे आने हाँ मित्रो आप बद्धार जउप्योगी उत्पादनों छे ए कोईने कोई रिते आपन ने अन्निये उत्पादनों मापन काम आवे छे केटलाक उत्पदनों एवा छे जे सिधाज उप्योग मालाई शकाई छे जारे केटलाक उत्पदनों एवा छे के जे विजा उत्पदन मा उप्योगी बनता होई छे तो आरिते पेट्रोलियम माथी मरता विवित घटोको छे एनो उप्योग पोलीमर्स, प्लास्टिक, रंग को एडलेके पेंड्स जे रंग काम माटेना रंगु आवे छे एनो उप्योग थाए छे औने एटला माटेज एनू उप्यूगितानू मुलिय छे ए आकीने एने कालू सोनू एदलेके ब्लेक गोल्ड तरीके कोड़क्वामा आवे छे हामित्रो तमे मने हवे ए जणावो के अश्मी बलतन छे एमा सवथी उत्तम बलतन कईू या दावी गईू ने वेरी गुड ए छे कुद्रती वायू हाल मा गुजरात ना घणा शहरो मा पाइब्ड नेचरल गेस एनू नेटवर्क स्थपायलू छे तमारा घरे पन कजाज आ पाइब्ड द्वारा गेस आवतो हो शे जेनो उप्योग तमे रांधवा माटे करो छो साचुने अमदावाद वडोद्रा सूरत आवा केटलाक मोटा शहरो अन हवे तो नाना शहरो मा पन आ पाइब्ड नेचरल गेस थे एनू नेटवर्क छे आवी गईू छे हवे आ पाइब्ड नेचरल गेस नो व्याब छे वधी गयो छे अने गुजरात ना गणा शहरो मा अने भारत मा पन धिमी धिमे आ पाइब्ड नेचरल गेस एनो उप्योग छे वत्तो जाई छे खुब सरस तमे तो घनू बदू याज छे मित्रो तमने पन गेटलाग प्रश्न थता आशे के आज ये कुद्रती अवस्थामा अश्मी बर्तन मड़ी आवे छे एने प्रयोक्षारामा बनावी शकाई तमारी जेवात प्रश्नों छे ये बुजोने पन थाए छे तो चालो बुजोनों प्रश्ना सोंँ चे जोईए शो मुरूत्यजीऌ माती कोल्स पैट्रोलियम अने कुद्रती वायोने प्रयोक्षारामा बनावी शकाई जो मित्रो बुजोने आहिए सुन्दरमजनों प्रश्ना थाई छे के ज्यारे मुरूत्य जिवो चे एमां прив्रती रीते आश्मी बलतन मड़ी आवे तो आना माटेनों जवाब पहेली आपे छे ए जवाब पहेली नुँ आपने जोईए अने हाँ तमे पन विच्यारो के पहेली शुँ जवाब आपती होशे चालो जोईए हाँ मित्रो पहेली एवु कहे छे जोऊ ना प्रयोक्षाला मा आवी आपने वाद करी हाँ चे के मुरुद्ट जीवो छे ए जारे माटिना स्तर मा तटाई छे धीमे धीमे एना पर स्तर बनता जाए छे अने प्रुथ्वीन दबान ना कारने अत्वा जमीन ना दबानना कारने ऊंचा ताप मनना कारने अने विजुष्मारो आतु शमय बेरी प्रक्रिया चे औने एक दिमारूपा अंतरन प्रक्रिया ना अन्ते आपणने आश्मी बलतन मड़ी आवे छे तो आगल पहेलिशू करे छे जो ये फरीवकत दिमी प्रक्रिया चे औने तेवनी बनावट माटे परिस्थितियोन्चु निर्माण प्रयोक्षाइमाँ न थाई शके हां मित्रों पहेली ये तो खुब सरस्वात करी अने उत्तर पड़ेनों तार्किक चे जुओ तमे आ प्रक्रिया छे एना माटे केटलीक परिस्थितियों निर्मान जरूरी छे जेमके खुब उंचु दबान, खुब उंचु तापमान अने समय नो लांबो प्रभा ए वस प्रयोक्षाडामा शक्किया न थी, एटला माटेज आपने आ अस्मी बर्तोनों छे ए कुद्रती अवस्थामाज मेडवी शक्किये छिए नहीं के प्रयोक्षाडामा आगल वदी है मित्रो, हवे आपने जे वाद करवाना चीए, ए मुद्धो खुबज सुन्दर छे अने साथे साथे गंभीर पन छे तमारे आ मुद्धानी चर्चा करती वखते केटलिक बाबतों छे एने खास नोंधवा नीचे हा मित्रो, आपने संसाथनों नी वाद चे ए अगाव भनी गया के केटलाक संसाथनों चे ए केवा चे पुनह प्राप्य चे जे आपनने फरिथी मली आवे चे अन्ने केटलाक संसाथनों चे पुनह अप्राप्य चे जे आपनने फरिथी प्राप्य थता नती अथवा एना प्राप्त थवा मां खूब लामव समय धाई छे तो मित्रो आ कुद्रती संसाधनों कि जे खुटी जाए तेवा छे पुनह अप्राप्य छे एना विश्वे बात करवानी छे आपने तो चालो जो ये आ संसाधनों छे अश्मी बलतन जंगल अने खनी जे पैट्रोलियम, कोल्सो और अने कुद्रती वायू आतो अवे भूलावुज ना जोई हां वेरी गूड अवे एनी साथे साथे जो जंगल अने खनी ज आ बन्ने संसाधनों पन कुद्रती संसा धनों छे ? हो ओ त्रण 2-3 जे संसा धनों छे एना उप्योग आपने के वुरिते करवानों छे ? इने वीशे वाद करीशू अने एनों उप्योग छे ए जो विवेक पूर्ण न करवामा आवे तो तोशूर थाए एनी पन वाद करीशू तो पेला आपने जोए कि आ संसाधनों छे ए आपने पासे हालमा खुबज मरियादित जथामा छे एटला माटे आपने एने लांबूर समय सुधी चलावा होई आपने जोवा मलती जाई छे जो मित्रो आ संसाधनों नों विवेक पूर्ण उप्योग करवा थी केटलीक समस्याओ सर जाई छे जेम के वायू प्रदूशन तो पेला आपने थोड़ी वायू प्रदूशन विशे बात करिये मित्रो तमने ख्याल छे कि वाहान व्यवार मां मोट्टा भागना वाहानों छे एमां पेट्रोल डीजल अने कुद्रती वायू जे CNG तरीके वप्राई छे हवे जारे पेट्रोल अने डीजल युगत वाहानों छे एनो वप्राश चे ए बौह्रा प्रमण मा थाई त्यारे स्वाफविक छे, आवा भाहानो धुमाडो बहार काड्ये छे, अने आ धुमाडामा केटलाग वाईुने प्रदुषित करेवा जेरी संयो जनो होईचे, जेम के कार्बन, डायोक्साइड, कार्बन, मोनोक्साइड, नायत्रोजन नाकेटलाग जनो अ बदाना कारणे आपनी हवा अथवा वायू छे एनी जे संतुलित अवस्था छे ए धिमे धिमे खोरवाती जाही छे अने एना कारणे पायू प्रदूशन थाई छे हवे मित्रो अहीं मारे तमने एक सुन्दर मजानी वाद करवी छे कार्मन डायोकसाइड वायू नो गुणधर्म जनावो छे कोईने याज छे कार्मन डायोकसाइड वायू ना अनुओ छे एनो एक गुणधर्म एवो छे कि ए कार्मन डायोकसाइड ना अनुओ छे ए वात्ता प्रती वर्ष वधारो थतो रहे छे। ग्लोबल वर्मिंग तरीके ओडख्वामा आवे छे। ग्लोबल वर्मिंग ए बिजु काई नाथी। परन्तु प्रुत्वी ना शरेरास तापमान मा थतो वधारो छे। अने आ विश्वव्यापी होवना कारणे एने आपने तुना मापियो छे ग्लोबल वर्मिंग। तमें आहीं जोई शको छो। ग्लोबल वर्मिंग चे ए वायू प्रदुषण ना कारणे उद्भवेली समस्या छे। अने आ ग्लोबल वर्मिंग ना कारणे हवे आपनी सामें घणी बदी समस्या वो सर्जाती जायी छे। ओजोन वायू छे एना सर्णो नाश, ध्रुवो ना बरफ नू पिगलन, पछे याद करो जोए, कुद्रती प्रकोपो, जेमके अति व्रुष्टी, अना व्रुष्टी, धर्ती कंप, वावा जोडू, आवा कुद्रती प्रकोपो पन वधी रहिया छे। तो मित्रो, हवव तमने ख्याल आवो जोए, कि आ कुद्रती संसाधनों छे, एनो जो विवेक पुर्णा उप्योग करवामा आवे, तो एटलिक समस्याओ एवी छे, जे चे केटलिक समस्याओ नों आपने सानिक अक्षाय सामनों करी रहिया छे, जारे केटलिक समस्याओ नो आपने विवेक पुर्णा करता शिखू पडशे, तो आ विवेक पुर्णा उप्योग करवो कई रिते, चलो एनी बात करिये, जो मित्रो, भारत नी धा पेट्रोलियम कंजर्वेशन एंड रिसर्च असोसियेशन, एटले के PCRA, ए संस्था वहान चलावता समये, पेट्रोल अथवा डीजल नी बच्चत कई रिते करवी, एना माटेनी केटलीक सला आपे छे, आ सला जो आपने ध्यानमा राखिशू, तो गणा बधा अश्मी बलतन ने आपने बचावी शकिशू, औने भावी पेढी सुधी आपने एने पोंचारी शकिशू, तो जुओ, आ त्रणे आत्रन मुद्धाओ चे तमारे ध्यानमा राखवाना छे, खास वाहन चलावती वक्ते एक तो आपने फ्यानमा राखवानू छे, बने त्या सुधी एक धारी अने मध्यम गतिती वाहन चलावो, त्यार बाद ट्राफिक सिगनल पासे, अथवा तमारे जिया राज होवानी ह तोई त्या एंजीन बंद करीदो अने सवतियद त्यनू के तमारा वहांचे एनी तमारे नियमित जाड़ाउनी करवानी छे आब दी बाबतों नो आपने जो ध्यान राखी सु तो PCRA आ संस्थाएजे आपने सला आपी छे आपने सारी रिते आगळ वधारी शक्कीशु और ए प्रमाणे केटला कुदरती संसादोनों ने बच्चावी शक्कीशु आमित्रो तो आपाठ मा आपने कोल्सो पेट्रोलियम और कुदरती वायु आ त्रने त्रोन असमी बलतन विसे खूबज विशद रिते चर्चा करी और आपने आपने खात्री शक्कीशु और आपने वडिलो अथवा माबाप एनी मदद लएने करवाना चे करशो ने? तो जो ये? तमारे आना माटे एक बुक बनावानी चे और एक बुक ने नाम आपनू छे माई प्रोजेक्ट बुक रामित्रो पेलो प्रोजेक्ट छे भारत नो रेखांकित नक्षो और एमा तमारे अश्मी बलतन ना थान दर्शावाना चे पोल्सो पेट्रोलियम और जेनू टाइटल चे उर्जा वप्राश अने उर्जा सम्वरक्षण हा मित्रो आज सिर्षक हेठळ तमारे सुन्दर मजानो एक प्रोजेक्ट तैयार करवानों छे जेमा तमारा घर ने पन तमे शाक्री सको अथवा तमारी आडोस पाडोस मा जे रहता होई एवा कोई करो अने ए पांचे-पांच घर मा छेल्ला पांच वर्ष मा अश्मी बलतण माथी कया-कया बलतण नो उप्योग थे रहो छे अने एनो वप्राश चे ए वधियो छे के घटियो छे ए पन तमारे नोंद करवानी छे अने आ घर ना सब्यो आ उर्जाना स्रोतों ने बच्याव अने आफ़ा माटे अथवा एनो विवेक पूर्ण उप्योग छे ए करे त्यारे शूशू ध्यान मा राखे छे एनी पन तमारे नोंद करवानी छे आ भाग मा आपने आपना कुद्रती संसा धनों छे ए मरिया दिस अथामा छे औने एनो कई रीते विवेक पूर्ण उप्यो परिति मर्शू त्यां सुदी बजाने बाइबाई ये नमस्कार विद्यार्थि मित्रों कैसे हैं आप कक्षा आठ में हमने इकाई एक से लेकर पुंद्रावर्तन एक तक की सभी इकायों का अभ्यास किया है और आज हम कक्षा आड की इकाय छे बरत का अध्यन यहां पर करने वाले हैं इसकी जो कथा वर्स्तु है उसमें चार पात्र है एक हे राजा दुश्यन इस इकाय का जो मुख्य पात्र याने की जिस से हमारे देश का नाम करण हुआ है वो बच्चा याने की बरत और दो तपस्वीनियों की बात यहां पर है याने की इन चार पात्रों के भी जो समबाद होता है उसके जरिये हम इस नाटक को जानेंगे और समझेंगे इस इकाय की शुरुवात करने से पहले आए जान लेते हैं कि इस एकाय से हम क्या-क्या श्खने वाले हैं तो देखिये जरा इस एकाय के माध्यम से हम यहां पर लेकर का प्रिचेप्राप्त करेंगे इकाय का श्रवण करेंगे और पठहन करेंगे और एकंकी का नाटे करन विद्याद Què मित्र यहां पर दो बाते मेहत्वपूर्ण है एकांकीका स्रवन तो आप यहां से करने वाले हैं, लेकिन इसका पठन आपको खुद को करना है। यानि कि मैंने बताया कि यहां पर चार पात्रों के भी जो संवाद हुआ है उसकी बात है और नटी करन भी आप कर सकते हैं तो आप अभी घर पर है तो अपने आसपास के मित्रों को जोड़ कर भी भिन्न भिन्न पात्र देकर आप इस इकाई का जो संवाद है वह आप कर सकते ह यानि कि उसका आप नाट्टी करन कर सकते हैं और इसी के जरिये आपका पठन भी हो जाएगा तो इस प्रकार से आपको इस इकाई का पठन और नाट्टी करन करना है आए अब देखते हैं इस इकाई के लेखक के बारे में इस इकाई के जो लेखक हैं इनका नाम आप जान चु आगरा में इनका जन्म हुआ था 1926 में और राजा लक्ष्वन सी की विशेष्टा ये थी कि इनको कई सारी बाशाओं का ग्यान था आज हम हिंदी में पढ़ रहे हैं आप गुजराती भी जानते हैं अंग्रेजी भी पढ़ते हैं लेकिन ये एक ऐसे व्यक्ति थे जिनको कई सारी बाशाओं का ग्यान था जैसे की हिंदी अंग्रेजी संस्कृत अर्भी फार्सी बंगाली इस प्रकार की कई सारी बाशाओं के वे ग्याता थे और यहां पर संस्कृत के महाकवी कालिदास रचित अभिज्ञान शांकुंतलम, मेगदूत और रगुवंश जैसे जो नाटक हैं इनका हिंदी में अनुवाद राजा लक्ष्वन सी ने किया है और साथ ही साथ इन्हों ने कई सारी कृतियों का कई सारे पुस्तकों का हिंदी और अंग्रेजी में भी अनुवाद किया है और आज हम इनके द्वारा किये गए ऐसे ही एक अनुवाद से रचित यह इकाई आज पढ़ने वाले है विद्यार्धी मित्रो हमने यहां राजा लक्ष्वन सी के बारे में इकाई के बारे में जानेंगे हम इकाई का नाटी करन यानि कि मंचन किस प्रकार से हुआ है और उसका वीडियो यहां पर देखेंगे तो देखते हैं इकाई अरे सी तु अपना मुग खोल मैं तेरे दाद गिनूँगा ए हठीले बालक तु वन के इन पशों को क्यों सताता है हम तो इन पशों को बाल बच्चों के समन रखती है तेरा साहस बढ़ता ही जाता है तेरा नाम रिशियों ने सर्वदमन रखा है सो ठीक ही है अहां क्या कारण है कि मेरा सने इस बालक की ओर उमड़ा साहता है जो तु इस बच्चे को छोड़ न देगा तो सीनी तुझ पर दोड़ेगी तीक है सीनी का मुझे ऐसा ही डर है यह बालक अवश्य किसी तेजस्वीवीर का पुत्र है इसका मुख अगनी के समान दबक रहा है हे प्यारे बालक सीनी के बच्चे को छोड़ दे मैं तुझे खिलो न दूँगी पहले खिलो न दे दो लाओ का है हाँ, इसके हाथ में चक्रवर्तियों के लक्षण है अंगलियों पर कैसा अद्बुझ जाल है और हथेली की शोभा प्रातह कमल को भी लज्जित कर रही है हे सखी सुवरता, यह बातों से न मानेगा जा, मेरी कुटिया में रुशी कुमार के खेलने के लिए मिट्टे का मोर रखा है उसे ले आ मैं अभी लिए आती हूँ तब तक मैं इसी सींगे बच्चे के साथ खेलूंगा इस सुन्दर बालक से खेलने को मेरा मन कैसा लल चाता है धन्य है वे मनुष्य जो अपने पुत्रों को गोध में लेकर उनकी अंग की धूली से अपनी गोध मैली करते है और पुत्रों के मुख अकारण हसी से खुल कर उज्वल दांतों की शोभा दिखाते और तुतले वचन बोलते है क्यो रे ढीट तु मेरी बात कान नहीं धरता कोई रुशी कुमार यहां है हे महात्मा तुम ही आओ और कुपा करके इस बली बालक के हाथ से सीए के बच्चे को छुडाओ अच्छा हे रुशी कुमार तुमने तपोवन के विरुद्ध यह आचरन क्यों सिखा है जिससे तुमारे कुल की लाज जाती है यह तो कोई अच्छी बात नहीं हे बड़भागी यह रुशी कुमार नहीं है सत्य है उसके काम ही ऐसे साहस के है यह रुशी कुमार नहीं जान पड़ता परन्तु मैंने तपोवन में वास देख इसे रुशी पुत्र जाना था आहा जब इसका हाद छूने से मुझे इतना सुख हुआ है तो जिस बड़भागी का यह बेटा है उसे कितना हर्श होता होगा बड़े अचंबे की बात है तुम्हें क्यों अचंबा हुआ इसलिए हुआ कि इस बालक की और तुम्हारी सूरत बहुत मिलती है और तुम्हें जाने बिना भी इसने तुम्हारी बात मान ली हे तपस्विनी जो यह रुशी कुमार नहीं है तो किस वंश का है यह पुरू वंशी है इसलिए इसकी सूरत मुझ से मिलती है पुरू वंशियों में यह रीथी तो निश्चित है कि यूवा आवस्था में वे महलों में रहकर पृत्वी की रक्षा और पालन करते हैं पर व्रिद्धा आवस्ता आने पर वन में जितेंद्रिय तपस्वियों की आश्रम में व्रिक्षों के नीचे कुटे बना कर रहते हैं। देवता जैसी शक्ति वाला या नेडर और असाधारन बालक मनुश्य का पुत्र भला किस प्रकार होगा। हे परदेशी तेरा यह संदेह तब मिठ जाएगा जब तुझ जान लेगा कि इस पालक की मा में का नामक एक अपसरा की बेटी है। उसी के प्रताप से इसका जन्म देव पितर के इस तपोवन में हुआ। क्या तो बड़े आनन की बात सुनाई। इससे कुछ और आशा बढ़ी। इसकी माता किस राजर्शी की पत्नी है। जिस राजा ने अपनी विवाहिता स्त्री को बिना अपराद छोड़ दिया है। उसका नाम मैं ना लूँगी। यहा कता तो मुझ पर लगती है। भला, अब इस बालक की मां का नाम पूछो। हे सरवदमन, यह शकुंतलावन्य देख। कहा है शकुंतला, मेरी माता। यहा तेरी माता नहीं है। तुम इस नाम से दोखा खा गए सरवदमन। मैंने तो कहा था, मिट्टी के मोर को देख। इसकी मा, मेरी ही प्यारी शकुंतला है। यह इस नाम की कोई दूसरी स्त्री है। यह वरतांत मुझे ऐसे व्याकुल करता है, जैसे मिर्ग तृष्णा प्यासे हिरन को व्याकुल करती है। मुझे यह अमोर बहुत अच्छा लगता है। ओ, बालक की बाहां से रक्षा बंदन कहां गया। घबराओ मत, जब यह नाहर से खेल रहा था, तब इसके हाथ से गिर गया था। सो वह पड़ा, मैं उठा कर तुम्हें दिये देता हूँ। अरे-अरे, मत उठाओ, इसे मत चुना। ओ, इसने तो उठा ही लिया। यह अलो, परन्तु यह कहो कि तुमने मुझे इसको उठाने से रोका क्यों था। इस रक्षा बंदन का नाम अपराजित है। जिस समय इस बालक का नाम करण हुआ था, तब महात्मा मरीची के पुत्र कश्यप ने यह दागा दिया था। इसका गुण है कि कभी यह धर्ती पर गिर पड़े, तो इस बालक के माता पिता को छोड़ कर इसे कोई दूसरा न उठा सके। और जो कोई उठा ले, तो क्या हो? तो यहां तूरंट साप बन कर उसे डस्ता है। तुमने कभी ऐसा होते देखा है? अनेक बार। तो अब मेरा मनोरत बुरा हुआ, मैं क्यों ना आनंद मनाओ। यहां पर विद्यार्धिमित्र आपने देखा। और बार्षा की विशिष्टा भी यहीं पर देखने लायक है। कि एक तपस्विनी, दुसरी तपस्विनी को बेतती है कि जाओ, तुम इसके लिए मिट्टी का खिलोना लेकर आओ। और वह मिट्टी से बना हुआ मोल लेकर आती है। और पहली तपस्विनी कहती है बच्चे से कि यह शकुंतलावन्य लो और बच्चे की मा का नाम शकुंतला था। तो बच्चा पूछता है कि मेरी मा कहां पर है। तब तपस्विनी उसे कहती है कि मैं तुम्हें तुम्हारी मा के बारे में नहीं बता रही। और उ उसके बाद उसकी जो रक्षा बंदन थी बच्चे की वह छूट जाती है गिर जाती है तपस्वीनिया मना करती है राजा दुष्षन को कि बहुतुम मत उठाना क्योंकि ये रिशी द्वारा दी गई है और अभी शापित है कि इस रक्षा बंदन को कौन उठा सकता है हां उस कि मा और बाफ के अलावा कोई आत्मे नहीं ले सकता लेकिन उसके बावजुद如何 राजा दुष्षन उस रक्षा बंदन को अपने आत्में ले लेते हैं और बच्चे के आत्में बान लेते हैं और तपस्वीनियों को जो डर था कि क्या होगा लेकि ऐसा कुछ हुआ नहीं औ और उसके बाद जब राजा दुश्यंत तपस्वीनियों से पूछते हैं कि ये बच्चा रिशी बालक नहीं है तो किसका बच्चा है तब तपस्वीनिया कहती है कि ये शकुंतला का बच्चा है और उसके पिता ऐसे है जो इसको जन्मस के पहले ही यहां पर छोड़कर चले ग पिता हूँ और वहां जाकर ये कथा रुकती है तो यहां पर आपने एक सासी बालक के बारे में जाना और साथी साथ हमें ये भी समझना चाहिए कि जब रिशी आश्रम की परंपरा और उस परंपरा के तहत शिक्षा या वहां रहकर ही जीवन निर्वा की जो बाते थी उसक साथ जुड़ी हुई कई बाते भी हमें इस इकाय से समझनी है और साथ ही साथ शकुंतला यहां पर रह रही थी कणवरुषी के आश्रम में और वहीं पर इस बच्चे का जन्म भी हुआ था और जब यह राजा यहां पर आ जाते हैं उनको पता नहीं कि यह मेरा बच्चा है ल यह सारी कहानी तहां पर हमने सुनी और समझी हाँ विद्य लए मित्रों तो अब आपको यह करना है अपने नाटक तो देख लिया लेकिन अब मैंने शुरुवात में ही बताया अब दोबार आपको यह कह रहा हूँ कि आपको इस एकाय का पठन करना है और हाँ बिन-बिन- ये आपको समझना भी है कि जब दुष्यंत बोलते हैं और कहीं कहीं पर ऐसा भी है कि दुष्यंत खुध बाहज बात करते हैं यानि कि उसका समभा समने वाला नहीं सुन सकता यारे लेकिन वर फुद ही खुद बात कर रहे तो हमें कुष्टक में लिखा देखने को मिलता है स्वैम लिखा हुआता है यानि कि दुश्यन्त अपने आप ही बात कर रहे तो ये भी हमें यहाँ पर समझना है और फिर से एक बार आप अपने साथी मित्रों के साथ जुड़ कर इस इकाय का इसी प्रकार समवाद के जरिए पठन करिए और इसे समझे दन्यवाद